अक्सर हम कई लोगों को कहते हुए सुनते हैं कि हम पढ़ते तो हैं, पर ज़्यादा समय तक याद नहीं रहता। हो सकता है आपने भी कभी ना कभी इसे ज़रूर महसूस किया होगा। तो आज हम इस वीडियो में उन तरीकों पर चर्चा करेंगे जिससे आपको पढ़ी हुई चीज़ें याद रखने में मदद मिल सकती है। अगली कुछ स्लाइडों में आपको वो चार तरीके पता चलेंगे जिसे अपनाकर आप भी चीज़ों को याद रख पाएँगे। इन सब में पहला तरीका है, जब हम किसी भी टॉपिक को पढ़ते हैं तो उसे पढ़ते समय पूर्ण ध्यान उसी पर देना चाहिए। टॉपिक पढ़ने के बाद उसकी प्रैक्टिस करना, जैसे टॉपिक को लिखकर, अभ्यास द्वारा किसी भी चीज़ में पारंगत हुआ जा सकता है। आपने practice makes a man perfect की कहावत ज़रूर सुनी होगी। जब भी हम किसी चीज़ को बार बार बोलते या दोहराते हैं तो वह हमारे दिमाग में लंबे समय तक बनी रहती है। जैसे हमारे स्कूल की प्रार्थना, शायद ही हम अपनी ज़िंदगी में इसे कभी भूल पाएँगे। दूसरा तरीका है विजुअलाइज करके, अर्थात जब हम कोई टॉपिक पढ़ रहे होते हैं तो उस टॉपिक को मन में दृश्यमान करते हुए चलना, यानी कि हम जो पढ़ते या सुनते हैं उसका चित्र अपने दिमाग में सोचते हुए या कल्पना करते हुए सीखना। तीसरा तरीका है परस्पर संबंधित करके, यानी कि कई टॉपिक्स या विषय ऐसे होते हैं जिन्हें हम परस्पर संबंधित करके अच्छे से समझ पाते हैं। जैसे जो भी कॉन्सेप्ट हम पहले से अच्छे से जानते हैं उसे अपनी नई लर्निंग से कोरिलेट करना, जिसके द्वारा दोनों लर्निंग अच्छे से समझ में आ पाती है। चौथा और अंतिम तरीका है प्रचुर मात्रा में नींद लेकर, अर्थात सो करके। हमारे दिमाग को चीज़ें लंबे समय तक याद रखने हेतु आराम की भी आवश्यकता रहती है। जिस प्रकार कोई भी मशीन एक निश्चित समय तक ही सही से कार्य कर पाती है, उसी प्रकार हमारा दिमाग भी एक निश्चित समय तक ही चीज़ों को समझने समझने की क्षमता रखता है। दिमाग पर आवश्यकता से अधिक दबाव देना सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है। जैसे हर दो घंटे में 10 से 15 मिनट का विश्राम लेकर दोबारा पढ़ाई जारी की जा सकती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।